नए वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।
डॉक्टर होने का मतलब ये तो नहीं कि जिसका जब जी चाहे फोन खड़खड़ा दे। डॉक्टर की भी एक घरेलू जिंदगी होती है, पत्नी होती है, बच्चे होते हैं, समझे?
इन प्यालों में यादें नहीं डूबेंगी, आप डूब जाएंगे, आपकी हस्ती डूब जाएगी।
बड़े भाई हैं तो बड़े भाई जैसे काम भी करें। बड़े भाई छोटी बहन के टुकड़े नहीं तोड़ते। बड़ी बहू के सामने मैं कौन होती हूँ हुक्म देने वाली? वो आसमान से टपकी है, मैं तो धरती पर पैदा हुई हूँ।
अरे सभी दालें कभी न कभी गल जाती हैं बाबू, कुछ जल्दी कुछ देर से। <laughs> मेरी दाल भी कभी न कभी गल जाएगी।
जिगरी दोस्त उसे कहते हैं your honour, जो अपने दोस्त और उसकी खानदान की इज्जत बचाने के लिए खुद फांसी पर चढ़ जाने के लिए तैयार हो जाए।
झूठी झूठी मैं हूँ झूठी, झूठी झूठी मैं हूँ झूठी। रुक जरा सच बोल जरा, इस झूठ में है यार बड़ा दम। झूठी झूठी मैं हूँ झूठी, झूठी झूठी मैं हूँ झूठी।
बात है लेट सिक्सटीज की, जब एक तमिलियन लड़की के नाम से निकला हिंदी सिनेमा का सबसे चमकीला सितारा, जब भानुरेखा गणेशन बनकर आई Rekha.
अपने सामने खिंची हुई हर लक्ष्मण Rekha को पार करती हुई ये लड़की लोगों के दिलों में कुछ इस तरह बस गई कि आज भी उसके दीवाने उसके कायल हैं। हिंदी सिनेमा की इटर्नल दीवा का टाइटल Rekha के नाम है, पर यह खिताब उन्हें ऐसे ही नहीं मिल गया। कई सुपरस्टार्स को उनकी डेब्यू फिल्म से ही फिल्म इंडस्ट्री और ऑडियंस दोनों ही अपना लेते हैं, पर ऐसा Rekha के साथ नहीं हुआ। Rekha को अपनी पहली फिल्म Sawan Bhadon से ही कई नेगेटिव कमेंट्स का सामना करना पड़ा।
अरे इसके बाप को देखोगे तो तबीयत हरी हो जाएगी, ऐसा बंका जवान है। ये लंबी लंबी कटारीदार मूछें, नींबू टिकाने वाली, गज पर चौड़ी छाती, कमर में तलवार और सर पर लहरिया पगड़ी बांधकर जब घोड़े पर बैठता है तो सब राजाओं का राजा लगता है।
फिल्म इंडस्ट्री और ऑडियंस दोनों ने उन्हें नकार दिया और नाम दिया अगली डकलिंग।
तू काली है, कलूटी है, तू बैंगन है।
क्योंकि वो हिंदी फिल्मों की बाकी हीरोइंस जैसी गोरी और तीखे नैन नक्श वाली नहीं थी, हाँ, लेकिन पक्के इरादों वाली जरूर थी।
एक दर्द उठा, हाय एक दर्द उठा, एक दर्द उठा, हाय एक दर्द उठा, एक बेदर्दी के गाँव में मेरे दिल का शहर लुटा, हाय नेक दर्द उठा।
उठा ले अपनी मेहनत की कमाई को और जाकर अपनी माँ के चरणों में रख देना। उससे कहना कि मैं जवान जिस्मों का व्यापार करके तेरे दूध का हक अदा कर रहा हूँ।
पहले हम मुस्कुराए, फिर वो मुस्कुराए, पहले हम मुस्कुराए, फिर वो मुस्कुराए, पहले हम मुस्कुराए, फिर वो मुस्कुराए, फिर वगैरह वगैरह वगैरह।
हर तरह के बुरे कमेंट्स के बावजूद वो फिल्मों में काम करती रही और अपने आप पर भी, खुद पर कड़ी मेहनत करते हुए उन्होंने योगा और एडवांस्ड मेकअप टेक्निक्स की मदद से अपने आप को निखारा।
आईने में कब तक बंद रहेगी मूर्ति? आईने को तोड़कर निकल क्यों नहीं आती?
अगले दस सालों में Rekha कच्ची मिट्टी के पुतले से संगे मरमर की ऐसी मूरत में तब्दील हो गई कि लोग उन्हें कहने लगे अ ब्यूटीफुल स्वान।
मैं तो ये सोच सोच के परेशान हो रही हूँ कि वहां जाने तुम किस शर्ट के साथ कौन सी टाई लगा लोगे और लोग हंसेंगे। और वापस लौटते वक्त तुम कोई दुम छल्ली भी साथ लगा ला सकते हो। कृष्णा, राधा, कमला के बजाय अंग्रेजी नाम चलेंगे, कैथरीन, ऑड्री, जीना, है ना? ऐसी Khoobsurat झूठ से ही तो साहित्य बनता है। इसे तो कहते हैं सत्य सृष्टि, जो सच्चाई से भी बड़ी सच्चाई है। ऐसे झूठ तो जिंदगी को सुंदर बना देते हैं। क्यों, कैसी गई?
बदनामी की चादर न ओढ़ती तो कब की लुट चुकी होती।
लोग मेरी बुराई से डरते हैं बाबा और मुझसे दूर भागते हैं।
टेंथ अक्टूबर उन्नीस सौ चौवन के दिन पैदा हुई तमिल सुपरस्टार जेमिनी गणेशन और एक्ट्रेस पुष्पावली की बेटी Rekha पहले चाइल्ड आर्टिस्ट बनी और फिर पैसों की तंगी के कारण तेरह साल की छोटी उम्र में ही कन्नड़ा फिल्म की हीरोइन बना दी गई। कुछ ही साल बाद वो हिंदी फिल्मों में काम करने के लिए बॉम्बे पहुंच गई और उन्नीस सौ सत्तर की फिल्म Sawan Bhadon से डेब्यू किया। हालांकि इसके पहले वो Anjana Safar नाम की हिंदी फिल्म में बिस्वजीत के ऑपोजिट काम कर चुकी थी, लेकिन ये फिल्म एक किसिंग सीन की वजह से सेंसर में अटक गई और दस साल बाद दो शिकारी नाम से रिलीज हुई। ऐसे में Sawan Bhadon उनकी पहली हिंदी फिल्म बन गई।
मेरा मन घबराए, तेरी आंखों में नींद ना आए, हाय चुप हो जा रे सो जा सावरिया रे, चुप हो जा रे सो जा सावरिया रे।
हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में बिना किसी मदद या सहारे के कदम रखने वाली Rekha उस वक्त सिर्फ पंद्रह सोलह साल की रही होंगी। ये उम्र ना समझी की होती है। इस दौरान वो क्या सही कर रही थी और क्या गलत, इसका उन्हें अंदाजा ही नहीं था। अपनी पहली रिलीज Sawan Bhadon के प्रीमियर पर जब वो कुछ ज्यादा ही तैयार होकर पहुंची तो शशि कपूर उन्हें देखते ही चौंक गए और उनके मुंह से निकल गया कि ये काली मोटी एक्ट्रेस हिंदी फिल्मों में कैसे चलेगी। तब उनकी पत्नी जेनिफर ने कहा कि कोई बात तो है इस लड़की में, ये बहुत आगे तक जाएगी। जेनिफर कपूर की ये बात सही साबित हुई।
इस ख्याल में मत रहना कि मैं दो चार दिन में लौट आऊंगी। मैं कभी नहीं लौटूंगी। चल मुन्ना।
रवि नहीं जाएगा तेरे साथ दर बदर की ठोकरें खाने के लिए।
हाँ हाँ तो रख लो रवि को, मगर बच्चा दौलत की गोद में नहीं, माँ की गोद में पलता है।
बच्चा कैसे पलता है मैं भी जानता हूँ, तुझे बताने की जरूरत नहीं।
ठीक है, इसको मुझसे तुम अलग कर रहे हो, पर उसका क्या करोगे जो मेरी कोख में बैठे बैठे ये देख रहा है कि उसका बाप कितना नीच आदमी है।
जिन लड़कियों के घर में विधवा माँ हो, एक विधवा भाभी हो, एक अनाथ छोटा भाई हो, अनाथ भतीजी हो, भतीजा हो, वो शादी नहीं करती भैया, घर चलाने के लिए काम करती है।
बाप की औलाद इसलिए कि मुझे मेरी माँ ने अपना दूध नहीं पिलाया, समाज की नजरों में मुझे मेरे बाप का नाम नहीं दिया। कलंकनी मैं नहीं, वो माँ है जिसने मेरे साथ अत्याचार किया। अगर साहस है तो जाकर उस माँ की आत्मा को धिक्कारिए जिसने अपने पाप को मेरी जिंदगी का कलंक बना दिया।
लेकिन Rekha को छह साल तक कामयाबी का इंतजार करना पड़ा, जबकि उनकी Rampur Ka Lakshman, Namak Haram, Kahani Kismat Ki, Dharmatma जैसी हिट फिल्म्स आती रहीं, पर उनमें Rekha का कोई खास योगदान नहीं माना गया। ऊपर से विनोद मेहरा और किरण कुमार के साथ अफेयर्स की खबरें और उनके इमेच्योर और बोल्ड इंटरव्यूज ने उन्हें हमेशा गलत वजहों से हेडलाइंस में रखा। विनोद मेहरा के साथ तो उनकी शादी होने की अफवाहें भी फैल चुकी थीं।
हर वक्त ध्यान तुम्हारी तरफ लगा रहता है। कोशिश तो बहुत करती हूँ कि ध्यान हटा दूं, लेकिन घूम फिरकर यहीं आकर अटक जाता है।
तो मैं क्या करूं?
एक आइडिया है,
क्या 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 आइडिया है?
शादी कर लो मुझसे। मेरा मतलब है जब तक तुम्हें कोई अपनी मनपसंद की लड़की नहीं मिल जाती तब तक के लिए कर लो ना।
उन्नीस सौ छिहत्तर की फिल्म दो अनजाने में अपने रोल और परफॉर्मेंस की वजह से Rekha को पहली बार कामयाबी हासिल हुई। इसी फिल्म से उनकी अमिताभ बच्चन के साथ हिट जोड़ी की शुरुआत हुई।
अरे तेरी आंखों में देखते देखते मैं जवान हो गई, पर बात आगे बढ़ते नजर नहीं आती।
अरे फिकर मत कर, अब की सावन में शहनाई बजाकर सारे गांव के सामने उठाकर ले जाऊंगा तुझे।
आहिस्ता बोल आहिस्ता, अगर तेरी माँ ने सुन लिया ना तो तेरा जनू उतार के तुझे घर से बाहर निकाल देगी।
ये छोरी, नाम तो तेरा धनिया, लेकिन बातें तो ऐसे करे जैसे मिर्ची। राम कसम कौनो दिन गुस्सा आ गया ना तो चटनी बना के खा जाऊंगा।
अरे जा रे जा, अभी तक वो सिल ही नहीं बनी जिसपे धनिया की चटनी पीसी जाए। ले गन्ना खा।
खाली बातों से तेरी बात ना बनेगी राजा, खाली बातों से तेरी बात ना बनेगी राजा, हमसे न होगा मिलन कुछ कर ले, कुछ कर ले जतन कुछ कर ले।
वो कहते हैं ना, जैसी संगत वैसा असर। अमिताभ बच्चन जैसे डिसिप्लिन्ड और डेडिकेटेड आर्टिस्ट के साथ काम करते करते Rekha ने भी अपने करियर को सीरियसली लेना शुरू कर दिया, जिसका असर उन्नीस सौ अठहत्तर में रिलीज होने वाली उनकी दो फिल्मों में दिखाई दिया। घर और Muqaddar Ka Sikandar में अपने लाजवाब परफॉर्मेंसेस से उन्होंने अपने बड़े से बड़े क्रिटिक्स को मुंह तोड़ जवाब दिया। सेवेंटीज का डेकेड खत्म होते होते अमिताभ बच्चन के साथ की हुई Khoon Pasina, Ganga Ki Saugand, Mr Natwarlal, Ram Balram और Suhaag जैसी हिट फिल्मों के साथ Rekha अपनी एक मजबूत जगह बना चुकी थी। तो आइए अब देखते हैं Rekha के कुछ अमेजिंग सीन्स।
माँ की दवाई के लिए अपने बाप से पैसे मांग, मैंने सबका ठेका नहीं लिया है।
बहू की तबीयत ठीक नहीं है बेटी।
तो मैं क्या करूं? राधिका, ऐसी वाली लिपस्टिक ले आना जा।
भाभी की दवा आपकी लिपस्टिक से ज्यादा जरूरी है दीदी।
और क्या क्या जरूरी है मेरी लिपस्टिक से? तुम्हारे बड़े भैया की दारू, भाभी के नए बच्चे के कपड़े, माँ की मांग के लिए एक ऐसे आदमी के नाम का सिंदूर जो इन्हें और अपनी तमाम जिम्मेदारों को छोड़कर भाग गया।
नहीं नहीं, इनमें से कोई भी चीज जरूरी नहीं है। जरूरी है तो सिर्फ तुम्हारी लिपस्टिक, ताकि तुम वेश्याओं की तरह बन ठन कर ऑफिस जा सको।
अशोक!
क्या अशोक? मैं पूछता हूं, इतना बन ठन के ऑफिस जाने की क्या जरूरत है?
बस बस अपने बड़े भाई की मुझसे यही सुनना रह गया था कि मैं वैश्या हूं। अरे अरे ये वैश्या न रही होती तो भूखे मर गए होते, आप भी और आपके बच्चे भी। अपनी बहन को वैश्या कहने वाले भाई ने कभी ये तो नहीं सोचा कि उसके बच्चों की झोली में कोई भविष्य है या नहीं। अपनी माँ के बच्चे कुछ दिन कैसे गुजरेंगे, अपनी जवान विधवा बहन का क्या होगा। लेकिन ये सब सोचा मैंने, इस वैश्या ने। देखो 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 ये बैंक की पासबुक किस किस के नाम है।
गीता,
तुम्हारे विधवा बहन के भविष्य के लिए, तुम्हारे अंधे भाई के ऑपरेशन के लिए, राधिका और बबलू।
राजू,
हाँ, तुम्हारे बच्चों के नाम भी जमा कर रही हूँ उनकी पढ़ाई के लिए। ये सब मैं अपने मरने के बाद का इंतजाम कर रही हूँ। मुझे बड़ा बनने का कोई शौक नहीं है, बड़े आप हैं। संभालिए इन सब की जिम्मेदारियां। रहिए इस कमरे में, खाइए इस पंखे की हवा। मेरा भी जीने को जी चाहता है। बेबसी के रास्तों पर मेरी अपनी जिंदगी गुम हो गई और मैंने कभी रुककर उसे खोजने की कोशिश तक नहीं की। बड़े भाई बनिए, संभालिए अपने ये घर और इस घर की जिम्मेदारियां। कल से नहीं, आज से, अभी से। शराब छोड़कर सीधे खड़े मिले आज शाम को, और फिर इस वैश्या को धक्के मार के घर से निकाल दीजिए।
हाँ यही करूंगा, ऐसा ही होगा।
माँ, मैं ऑफिस जाकर आती हूँ। ये रहे तुम्हारे जायदाद के कागज, अब मुंह सीधा कर लो। तुम्हारे नाम तुम्हारी जायदाद की रजिस्ट्री करवा दी है। संभालो अपने पिता की दौलत।
हमारे खानदान में दी हुई चीजें वापस देने का रिवाज नहीं। मुझे नहीं चाहिए जायदाद वायदाद।
और मेरे खानदान में भीख मांगने का रिवाज नहीं।
तो फिर डैडी को पट्टी पढ़ाकर वसीयत क्यों लिखवाई थी?
चुप रहो शशि, कितनी बार कहूं कि मुझे ये गाली न दो। मुझे तो ये पता भी नहीं था कि अंकल जी ने कोई वसीयत भी लिखी है।
बनो मत।
देखो देखो, मुझे गुस्सा मत दिलाओ शशि। तुम समझते क्या हो अपने आप को कि तुमसे शादी करने के लिए मैं इतना बड़ा जाल बिछाऊंगी? मुझे तुम्हारे डैडी के पैसों से अपने लिए पति खरीदने की जरूरत नहीं। कभी ये भी सोचा है तुमने कि मेरी भी अपनी मर्जी, अपनी पसंद, अपनी नापसंद हो सकती है? डॉक्टर शशिकांत वर्मा, मेरी भी अपनी पसंद और नापसंद है। तुम क्या शादी से इनकार करोगे? मैं इनकार करती हूँ। हम गरीब लोग हैं, बड़े घर में रहना भले ही न जाने, अच्छे कपड़े पहनना भले ही न जाने, पर इज्जत से रहना जरूर जानते हैं। मैंने जायदाद हड़प करने की कोशिश की, तुम्हारा ये शक दूर हुआ या नहीं है तुम जानो। मैं तो सिर्फ इतना जानती हूँ कि मेरा इस घर से रिश्ता हमेशा के लिए टूट गया। बचपन की साथी हूँ, चाहती हूँ कि तुम खुश रहो, मगर एक बात का ख्याल रखना शशि, कृष्ण बनकर नहीं, तुम राम बनकर जियो। बापू ने जूते दिए हैं, देख लो।
Khoobsurat है, लेकिन तुझसे ज्यादा नहीं।
ए बाबू, जूतों से अपनी शक्ल का मुकाबला करत हो?
अरे नाराज क्यों होती है धनिया, तेरी शक्ल तो मेरी शक्ल से भी अच्छी है, है ना?
हम्म,
चल अपने हाथों से जूते पहना दे मुझे।
आजा।
ये हमरा काम नहीं है।
फिर इस काम की कीमत क्या लेगी छोकरी?
इसकी कीमत तो तुम खुद ही रख लो छोटे सरकार, और अपने हाथों से जूते पहन लो।
ठीक है, तू कहती है तो खुद ही पहने लेते हैं।
हाँ हाँ खूब देख लो, फिटिंग विटिंग बराबर है ना, कहीं दबा दो तो नहीं? अरे ओ बाबू, ये घूम घूम कर हमका का देख रहे हो? अपने जूते को देखो, कहीं काटो तो नहीं?
अरे जूता तो नहीं काटता, तू बात बात पे जरूर काटती।
हाँ ये बात जान लो छोटे सरकार, हमरे कांटे का मंत्र नहीं है।
जसवंत सिंह के पास हर जहर का इलाज है। बोल कितने पैसे?
बापू ने पचास बोले हैं।
ये ले, पचास बापू को दे देना, ऊपर के तीस तेरे।
पैसे के गर्मी धनिया को नरम नहीं कर सकती छोटे सरकार। ये लो ऊपर के तीस।
हम दी हुई चीज वापस नहीं लेते, ये हमारी शान के खिलाफ है लड़की।
अरे तुमरी शान तो बाबू गांव भर के छुकरिया जानत है, वापस तो तुम ब्याज समेत लेते हो। ये पड़े हैं, उठाई लेना, अंधेरे उजाले में तुम्हारे सिगरेट पाने के काम आएंगे। किस्मत पर किसी का जोर नहीं चलता है दीदी, लेकिन किस्मत से हार भी नहीं माननी चाहिए। एक तरीका है।
है, तू बसंती को चाइनीज खिलाना चाहती थी ना, ले।
दीदी, किस्मत से लड़ने के लिए ये रुपए कुछ कम नहीं है।
पचास रुपए और ले, तुझे और चाहिए तो और दे दूंगी।
नहीं नहीं, मैं इसे काम चला लूंगी। क्या नाम बताया उस चपड़गंजू का? माँ,
क्या है?
तुमने दीदी की शादी डॉक्टर अनिल गुप्ता के साथ तय कर दी?
हाँ, बड़ा अच्छा लड़का है, मैं खुद देख कर आई हूँ। शराब और सिगरेट तो छूता तक नहीं।
शराब और सिगरेट नहीं छूने से क्या कोई लड़का अच्छा हो जाता है? अरे चरित्र में तो कोई चीज होती है।
क्या मतलब?
माँ, उस डॉक्टर ने मेरे साथ एक दिन ना, नहीं नहीं मैं नहीं बता सकती, तुम बसंती से ही पूछ लेना।
हाँ हाँ, अरे बता ना क्या हुआ?
तुम बाहर चलो, बताती हूँ।
अजीब मुश्किल है। अरे बोल ना।
माँ, तुम्हें याद है एक दिन बास्केटबॉल खेलते हुए मेरे पैर में मोच आ गई थी?
हाँ।
और तुमने हल्दी चूना भी लगाया था?
हाँ हाँ। तो
जब मेरे पैर में मोच आ गई थी तो बसंती मुझे उसी डॉक्टर अनिल गुप्ता के पास ले गई। पहले तो वो मुझे सर से पांव तक देखने लगा, फिर बसंती से कहने लगा कि सुनिए आप जरा बाहर जाइए। बसंती के बाहर जाते ही उसने चिटकनी बंद कर दी।
चिटकनी बंद कर दी? मगर क्यों चिटकनी बंद कर दी?
मुझसे क्या पूछती हो?
चिटकनी बंद करके उसने मुझसे कहा कि तुम उस टेबल पर लेट जाओ और अपने शर्ट की बटन खोल लो, मुझे तुम्हारी सीने की जांच करनी है।
मगर सीने की जांच क्यों?
यही तो मैंने भी उसे पूछा। मैंने कहा डॉक्टर साहब मोच तो मेरे पैर में है, आप मेरे सीने की जांच क्यों करना चाहते हैं? तो नाराज हो गया, कहने लगा सुनो डॉक्टर मैं हूं कि तुम।
फिर?
फिर छी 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 छी, मैंने तो इस बदतमीज के मुंह पर ये लाफा मारा और चली आई। माँ अगर अब भी तुम चाहो ना तो दीदी की शादी उस डॉक्टर अनिल गुप्ता के साथ कर सकती हो।
नत्थूलाल जी, तूने कहा था ना कि दारू पीने से तू अपना दुख भूल जाता है।
हाँ, क्या? हाँ, हाँ, भूल जाता हूँ।
कहा था ना?
हाँ, कहा था।
मैं भी अपना दुख भूलना चाहती हूँ।
तुझे क्या दुख है?
मेरी गाड़ी पटरी से उतर गई।
तेरी गाड़ी पटरी से पटरी से गाड़ी उतर गई?
हाँ।
ये कैसे हुआ?
वो जो अपने बड़े डॉक्टर है ना, है ना, मैंने उनसे कहा था,
हाँ, हाँ है वो। क्या
कहा था
क्या कहा था तूने?
मुझे तुम्हारे छोटे डॉक्टर कुछ गड़बड़ लगते हैं। तो कहने लगे नहीं ऐसी कोई बात नहीं।
हाँ,
तो मैंने कहा अगर ऐसी कोई बात नहीं तो वो मुझसे शादी क्यों नहीं करते? आ, तो नहीं करते। नहीं नहीं नथुलाल जी, मुझे कुछ बात गड़बड़ लगती है।
अरे नहीं करता तो ना करे।
नहीं नहीं लगती नहीं, लगता है।
हाँ, लगता ही है।
हाँ।
सोनी, दरअसल बात ये है कि इस गांव के डॉक्टरों की तकदीर में शादी लिखी नहीं है।
नथुलाल जी,
हाँ सोनी,
वो जो अपने छोटे डॉक्टर है ना, छोटे डॉक्टर है ना,
हाँ है। अरे हाँ है, मगर न जाने क्यों है वो है।
उसने मेरा दिल तोड़ दिया।
तो फिर क्या हुआ?
मेरी गाड़ी पटरी से उतर गई, उतर गई।
उतर गई। अरे तो ठहर, तू एक काम कर, ये नथुलाल की नथ पहन ले, गाड़ी पटरी पे आ जाएगी। अरे ये खाने की नहीं है, पहनने की है, पहले।
मैं क्या करूं, मुझे भूख लग रही है,
भूख लगी है तो तू ये चनी खा ले, ले चनी खा ले और ये नथ पहन ले। और चाहिए?
प्यास भी लग रही है।
अरे नथ पहन ले, नथ पहन ले जल्दी।
मेरी गाड़ी पटरी से उतर गई है।
अरे मार पटरी को गोली, तू मेरी बैलगाड़ी में बैठ जा और नथ पहन ले।
नहीं, मुझको रेलगाड़ी चाहिए।
बैलगाड़ी में बैठ जा, बैलगाड़ी, बैलगाड़ी, रेलगाड़ी, रेलगाड़ी।
रेलगाड़ी, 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 बैलगाड़ी।
देखा आपने Rekha नाम के इस फायर ब्रांड का कमाल? क्या आप जानते हैं Rekha ने कभी क्लासिकल या वेस्टर्न डांस की ट्रेनिंग नहीं ली थी, लेकिन क्या आप उनका डांस देखकर ये कह सकते हैं? नहीं ना, बल्कि उनके ग्रेसफुल डांस मूवमेंट्स ने उनके अंदाज को और भी खास बना दिया।
ये कॉन्फिडेंस और स्टाइल उनका ट्रेडमार्क बन चुका था, जिसके लिए ऑडियंस उन्हें पसंद भी करने लगी थी। लेकिन Rekha का खूबसूरत वक्त अभी आना बाकी था, उनका स्टार से दीवा बन जाना बाकी था, जिसका जिक्र हम करेंगे अगले एपिसोड में। तब तक मैं यानी अदा लेती हूँ आपसे विदा। गुड बाय, सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। रखिए अपना ख्याल। Stay tuned and stay safe.
कितना है खूबसूरत लोगों का ये बहाना, मुझको खराब करके कहता है ये ज़माना, ज़माना ये औरत खराब है, हाँ जी ये औरत खराब है। बोलो अब क्या जवाब है, वल्ला कोई जवाब है। कितना है खूबसूरत लोगों का ये बहाना, मुझको खराब करके कहता है ये ज़माना, ज़माना ये औरत खराब है, हाँ जी ये औरत खराब है। बोलो अब क्या जवाब है, वल्ला कोई जवाब है।